आप देख रहे हैं दखल न्यूज दाहुल गांधी ने राइपुर में कहा के देश के प्रधान मंत्री मोदी अपना काम ठिक धंग से कर नहीं पा रहे इसकी वज़ा से देश में आशांती का माहल पैदा हो रहा है सरकार हर मोर्चे पर नाकाम साबित हो रही है महिलाएं खुद को असुरक्षत महसूस कर रही है हिंसा घटना बढ़ रही है महंगाई में इजाफा हो रहा है अगर वे अपना काम ठिक धंग से करते तो यह सब नहीं होता राहुल ने कहा कि केंदर सरकार जिस तरह से कानून के साथ खिलवार कर रही है वे देश के लिए आंतरिक तोर पर घातक है इससे देश में आराजबता की स्थती पैदा हो रही है देश कट टाइम जाया किया जाओ नोटबंदी की किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा निकाल दिया तीन लाख पचास हजार करोड रुपे सबसे अमीर पंगा लोगों को दे दिया मार्केट में से पूरा का पूरा पैसा निकल गया उनके जेब में गया कोई कुछ खरीद नहीं रहा है फैक्टरिया बंद हो गई है सिंपल एकोनोमिक से इसमें कोई मुश्किल बात नहीं मगर ये प्रधान मंत्री को मतलब शायद समझ नहीं आ रही है रहुल गांधी ने कहा कि एक प्रधान मंत्री की तौर पर वे पूरी तरहा सफल साबित हो रही है जन्ता ने इनके दिखाए जूटे खावों को अब समझ लिया है और प्रधान मंत्री की प्रती लोगों का भरोस अभी कमजोर हो रहा है एनारसी और एनपियार जैसे बिल लाकर सरकार देश के गरीबों पर अत्यार कर रही है यह पूरी तोर पर दमन कारी नीती है इसकी वज़ criter से देश की गरीब जनता और ज्यादा तक्लीध से गुज़र रही है नोडबंदी ने गरीबों की कमर तोड़ कर रहती है मैं राहूल बाबा को चुनोती देता हूँ कि वह इस एक्ट का एक भी ऐसा क्लॉस बता दे जिसमें यह प्रावधान है कि उससे किसी की नागरिक्ता चिनी जा सकती है कि बी नागरिक्ता लेने का अगर प्रावधान है तो रुप्या आप बता दीजीं के वह इस देश के सभी नागरिकों को कहने चाता हूँ मोधी सरकार ने अपने दूसरे कारेकाल में कई बड़े निर्णे लिये हैं इसमें हाल ही में नागरिक्ता संशोधन कानून बनाना भी श्यामिल है इस कानून के लागू होने के बाद देश के कई राच्यों में इसके खिलाफ प्रदर्शन हो चुके हैं इस कानून के तहट पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानेस्तान में रहने वाले गैर मुस्लिम जो भारत की नागरिक्ता चाहते हैं उन्हें यहां की नागरिक्ता दी जाएगी इस कानून से इन तीन देशों के मुस्लिमों को बाहर रखा गया है देश में इसके खिलाफ ही प्रदर्शन किया दा रहा है हाला कि पीएम मोदी और अमिश्या की ओर से कई बार सफाई सामने आ चुकी है कि इस एक्ट से देश के किसी भी नागरिक की नागरिक्ता पर कोई असर नहीं होगा शुकवार सुभा अलमाटी एरपोर्ट से बैक एर के विमान ने विच्चानवे यात्रियों और पांच क्रू मेंबर्स के साथ उडान भरी थी उडान भरने की ठेक बाद यह एक बहुमंजला इमारत से जाटक राया और क्रेश हो गया विमान क्रेश होते ही राहत और बचावदल की टी में मौके पर पहुची और ततकाल लोगों को रेस्क्यू करना शुरू कर लिया हाथसी का शिकार हुआ विमान अलमाटी से कजाकिस्तान की राजधाने नूर सुल्तान के लिए जा रहा था उडान भरने के कुछ ही मिंटों में यह रडार से गायब हो गया कुछ ही देर में हाथसे की जगा से धुमा उखता नजार आने लगा विमान के लापता होते ही राहत और बचावदल रवारा हुए और दुरगटना इस्तल पर पहुचे हाथसे के बाद क्रेश हुए विमान की तस्वीरे शोशल मीडिया में वाइरल हो रही है जिन से मलवे से बचाए गए लोगों की वही बैठे नजर आ रहे हैं साथ ही एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें तुकडों में बटा विमान नजर आ रहा है सेंतिस साल के कुशल पंजावी एक जाने माने अभीनेता थे इस समय उनके पास काम भी बहुत था ऐसे में उनका अचानक फासी लगा कर जान देना किसी की भी समझ में नहीं आ रहा है टीवी कलाकार करनवीर बहुरा ने कुशल के निधन पर दुख जताते हुए कहा कि भैस घटना से हैरान है करनवीर ने ट्विट करते हुए लिखा तुम्हारे जाने की खबर से मैं हैरान हूँ मैं अब तक इस बात को नहीं मान पा रहा हूँ मुझे पता है कि तुम एक अच्छी जगा हो लेकिन यह समझने में काफी मुश्किल है आपने मुझे बहुत प्रेरित किया था वही कलाकार करन पटेल ने कुशाल का फोटो इंस्ट्राग्राम पर शेयर करते हुए उन्हें शद्धांचली दी और लिखा रिप मेरे भाई यह सच हो गया जब वे कहते थे कि मुस्कान वाले चहरे सबसे ज़्यादा दुख छुपाते हैं कुशाल पंजाबी ने टीवी के साथ ही फिल्मी परदे पर भी अपनी कलाकारी से छाप छोड़ी थी कुशाल पंजाबी का जन्म 23 अप्रेल 1982 को हुआ था उन्होंने टीवी अक्टर के साथ ही मौडल के तौर पर अपनी मजबूत पहचान बना ली थी उन्होंने माउथ फुल हाफ, स्काई, ये दिल, चाहे मोर, लव नरिज, देखो मगर प्यार से, कभी हाँ कभी ना फियर फैक्टर, कसम से, अंतरेक्ष, हम तुम, जोर का जटका, आस्पान से आगे, तेरी मेरी लव स्टोरी और राजा की आईगी बराज जैसे कई कारिक्रमों में एहम भूमिकाने भाई है इसके लावा फिल्मों की बात करें तो उन्होंने सलामे इश्क, हमको इश्क ने मारा, धन धना धन गोल, क्रेजी, कुकर, फैमिली और काल जैसी फिल्मों में भी काम किया है राइपुर में कॉंग्रेस नेता राहूल गांधी आदिवासियों के साथ पारंपर एक डांस करते नजर आए इस कारिक्रम में राहूल गांधी ढोल भी बजाएंगी आज से राश्ट्रे आदिवासी लोकनित्य महसव का आगाज हुआ है इस महसव में शामिल होने के लिए देश के पचीस राज्यों सही छे देशों के आदिवासी लोकनित्क डलाए है आयोजन का शुभारम राहूल गांधी ने किया राहूल गांधी ने इस महसव को लोगों को एक दूसरे से जोलने वाला शानदार आयोजन बताया उन्होंने कहा कि अब जब देश में साम्प्रदाइक्ता और आराजक्ता के जरिये भाई को भाई से लडाने का प्रयास हो रहा है ऐसे में इस तरहा का आयोजन अलग-अलग संस्कृति के लोगों को एक जुट करने के लिए एक बेहत साकारात्मक कदम है राहुल गांधी जैसे ही मंच उसे अपना बाशन दे कर उतरे उनके सामने चतीज करके गौर माडिया नितक दल प्रस्तुती दे रहा था मांदर की मधुर थाप से राहुल मुक्द हो उठे और खुद को रोक नहीं पाए बाशन मुकुट पहने राहुल ने मांदर लटकाया और नितक दल के साथ नित में शाविर हो गए उनके साथ साथ सीम भुपेज बगेल भी मांदर की थाप पर थिरकने लगे राहुल नितक दल की भाव भंगमा और उनके डांस स्टैप को ध्यां से देखते रहे और उसे अपने अंदाज में करते दिखाए बड़े उन्होंने नितक दलों का जमकर उत्सावर धन भी किया करते बड़े बड़े पर उन्होंने जत्सावर की बड़े की बड़े बड़े पूर्व लोग सभा अध्यक्ष मीरा कुमार समेत कॉंग्रेस के कई आला नेता मौझूद रहे कारिक्रम की अध्यक्षिता मुख्यमंत्री भुपीश पगेलने की। अध्यक्षिता मौझ। बिना सब को लिये, हर धार को, हर जात को, आदिवासी दलेत, पिछलों को लेकर, ले बिना, हिंदुस्तान के अर्ग्वेवस्तान नहीं चलाई जा सकती है। राइपूर में बुड़ा तलाब में नागरिक्ता संशुधन कानून के समर्थन में विश्याल समर्थन महासभा हुई। उसमें सभी वर्गों के लोगों ने भाग लिया और सभा के बाद रेली निकाल कर नागरिक्ता संशुधन कानून के समर्थन में सलको पर उत्रे समर्थन महासवा वा रेली को कईबुदी जीवी पूर्वमंत्री ब्रज्मोहन अगरवाल वा अन्य लोगों ने सम्बोधित कर इस कानून के बारे में विस्ता से जानकारी दी और जागरुकिया राइपूर से विधायक भाजपा नेता ब्रज्मोहन अगरवाल ने कहा कि जो नागरिक्ता संशुधन कानून का समर्थन कर रहे हैं वो भारत माता के सच्चे सपूत हैं और जो विरोध कर रहे हैं वो कपूत है आज हम सब भारत माता के सपूत हैं ये नागरिक संसोधन विधायक भारत माता के सपूतों की रच्चा के लिए है जो भारत माता का कपूत है या जो विरोध करता है उसको ये उसके लिए हानिकारत हो सकता है इसके विरोध करने वाले भारत माता के सपूत नहीं कपूत है औ कमलनाथ सरकार का पहले दिन से माफियाओं के खिलाफ कारवई का एजंटा था, पॉलिजिकल लीडरों के ना चाहने के बाद भी हमने कारवई की, मन्तिरी कमलनाथ की गुज्ड गविनन्स की सोच के आधार पर पहले दिन से ही काम किया जा रहा है, पूरे प्रदेश में माफिया पर कारवाई हो रही है जो कॉंग्रेस से जुड़े थे उन पर भी कारवाई की हैं हमारी सरकार ने इन दौर की जीतू सोनी पर जिस तरीके से कारवाई की है ये उधारण है माफिया पर कारवाई का सुशाशन में हमने प्रदेश को नंबर वन बना दिया और बहुत से पर्लिकल लीडर्स के नच आते हुए भी सब गुआ है तो निस्टी तोर पर ये जोनों ने एक सोच थी गुड गवर्नेंस की उस पे पहले दिन से एक्शन किया मामला शोशल मेडिया से शुरू हुआ शेवपुर के कराहल में सरकारी जमीनों को मुक्त कराने के लिए जिला प्रशाशन ने जो कारवाई की थी उसके खिलाफ फेस्बुक पर कुछ लोगों ने पोस्ट करते हुए कारवाई को मनमानी वा गलत बताया एसी ही एक पोस्ट पर तहसिलदार अमीता सिंग ने कारवाई को गलत बताते हुए प्रभावित लोगों को नयाले में जाने की सलहा कमेंट बॉक्स में दे डाली यही उन पर भारी पड़ गया मामला सामने आने के बाद कलेक्टर प्रतिवाप पाल ने तहसिलदार अमीता सिंग को नोटिस जारी कर दिया तहसिलदार को दूसरा नोटिस भोपाल के एक युवग सायद काशिफ अली नियाजी की एक पोस्ट पर कमेंट करने पर मिला 16 देसंबर को सायद काशिव अली नियाजी ने समिधान और सरकार से जुड़ी एक पोस्ट डाली थी इस पोस्ट पर तहसिलदार अमिता सिंग ने सिर्फ तीन शब्द का अपत्ती जनक कमेंट किया था बताया गया है कि कई लोगों ने इसकी शिकायद भुपाल में ही सीनियर कॉंग्रेस नेतावा अल्प संख्यक समुधाय के मंत्रियों से की सिर्फ यही कारण नहीं है कि वो चर्चा में है इन्होंने कौन बनेगा करोरपती में 50 लाख जीत कर प्रदेश का नाम भी रोशन किया है वही उसके उलट उन्होंने चाटुकारिता और भ्रष्टाचार बनाम शाष के सेवा शिर्शक से फेस्बुक पर एक पोस्ट कर प्रदेश भर के नाया तहसिलदारों को भ्रष्ट और चाटुकार बता दिया था साथ ही अमिता सिंग ने अपनी पोस्ट में सरकारी तंत्र को भी सड़ा हुआ बताया था उन्होंने लिखा था कि अब तो प्रशासनिक आकादमियों में भी भ्रष्टाचार वाचाटुकारता की ट्रेनिंग दी जा रही है वे शोशल मीडिया पर बेहत सक्रिय रहती है पिछले साथ जब राजशाशन ने राजगर में उनका तबादला सीधी कर दिया था तब उन्होंने प्रधान मंतरी नरेज बोधी एवब मुख्र मंतरी को पत्र लिख था था और वे चुर्खट में ही पदस रही इसके बाद उनका तबादला फिर हो गया अब ट्रांसपोर वाली मैडम भी कहा जाता है उनके करीब दो दरजन से अधिक बार तबादले हो चुके हैं आमीता के पती गौालियर में ट्रांसपोर्ट विफसाई है नाग्रिकत्ता संशुधन बिल और नर्सी को ले कर आम लोगों के मन में कई तरह के सवाल है एक खेमा इसके विरोध में है तो एक खेमा इसके पक्ष में है नाग्रिकत्ता संशुधन कानूल को केंदर सरकार का एक बेहतर कदम बताते हुए राजनन गाउन शेहर में this bill बिल के पक्ष में तिरंगा यात्रा निकाली गई जिसमें बड़ी संख्या में लोग शामीज हुए और केंदर सरकार के द्वारा लाए गए इस अधिनियम को भारत के नागरिकों के पक्ष में बताया इस दौरान यात्रा में शाविल राजनान गाउं के सांसा संतोष पांधे ने कहा कि इस बिल के आने से भारत में पडोसी देशों से आए हुए प्रताडित लोगों को राहत मिलेगी आज राजनान गाउं की जनता ऐसे नागरिक्ता संसोधन एक्त के पक्ष में आज सड़कों पर उतर करके आज मोदी जी को यही संदेश दे रहा है कि मोदी जी हम आपको बढ़ाई देते हैं आपने इस राष्ट के लिए सत्तर वर्सों से लंबित ऐसे दबे कुछले उत्पिडित लोगों को चाहे वो जैन हों, बद्ध हों, पारसी हों, शिक हों, हिंदू हों आपने उनको मौका दिया हम आपके बहुत बहुत अभारी है तिरंगा यात्रा राजन गाउं शेहर के मिरिस्पल स्कूल मैदान से निकाली गई इस तिरंगा यात्रा में सभी आईू वर्ग के महिला और पुरुष हातों में भारत माता की आन, बान और शान का प्रतिक तिरंगा लेकर शानिल हुए रैली शेहर के बिविन मार्गो से गुजरी रैली का समापन शेहर के जैस्तम चौक में आयोजित एक महासभा के साथ किया गया बोपाल में अवैद कबजे हताने की प्रशाशन की कारवाई लगाता जारी है प्रशाशन भू माफिया और आपराधिक प्रवती के लोगों के अवैद कबजों से शेहर को मुक्त कराने का अभ्यान चला रहा है और इसी अभ्यान के ताहत नगर निगम, अमला और पुलिस प्रशाशन का दल बेरगर कला पहुचा बेरगर कला में राजु मीना के मकान को भी धुस्त कर दिया गया इससे पहले प्रशाशन ने ग्राम बेटा के पास टेकरी के पीछे सरकारी जमीन पर बनी डेरी को भी जेसी भी मशीन से जमी दोउस कर दिया था SDM बनूज उपाध्या और SDOP दीपक नायक ने प्रशाशन को जो नाम दिये थे उन मकानों पर भी गारवाई की जा रही है जो लिस्टिंग कर रही है जो थाना शेत्र के इस तरीगे के अपरादी है जिनके उपर बहुत ज्यादा अपराद हैं और इनके द्वारा इसे प्रकारी संपत्ती गारजन किया गया है उनके वूर्द में इस तरीगे की ये कारवाई करी गई है एनकि मकानों के जो अवैद मिर्मान करे गए हैं और उनकी और संपत्ती को भी चिन्नित किया जा रहा है ऐसी समाम सूची हमारे थाना शेत्र में अनुभाग के इस तर पर सूची बनाई गई है और उसमें लगातार संपत्ती चिन्यत करके इस तरीगे की कारवाई की लिए चुकि नगन निगम, प्रशाशन और पुलिस की सेफ़ टीम के दोरा ये कारवाई करेंगे तो बिना अनुमती के 1500 वर्ग फीट पर मकान राजु मीना ने बना रखा था राजु मीना के खिलाफ बैरागड और खजूरी थारा शेतर में अड़ीबाजी अवेज शराब बेचने समेत उननचास प्रकरण दर्ज हैं बैरागड कला निवासी हिस्ट्रीशीटर बदमाच राजु और्फ राम नरण मीना के मकान को जिला प्रशाशन की टीम ने गुरुवार को द्वस्त कर दिया कबजा हठाने पहुचे अमले को देखते ही इलाके में हरकम बच गया राजु के मकान पर अमला पहुचते ही महिला घट से बाहर निकलाई भाई हरी नरण और सपना मीना ने पुलिस प्रशाशन से काफी देर बहस की लेकिन प्रशाशन ने किसी की बात नहीं सुनी घर का सामान निकालने के लिए परिवार को आदे घंटे का समय दिया गया इसके बाद दो जैसी भी मशीनों की मदद से मकान तोड़ दिया गया इंडॉर में पप बार और रेस्टरेंट होटिल चलाने वालों के पुलिस के गजोर के कई किस्ते सामने आ चुके हैं ऐसे में इस सब को नियम काईदे का पाथ पुलिस को नए सिरे से पढ़ाना पढ़ रहा है इंडॉर पश्चिम के एस्पी अवदेश गोस्वामी ने पफ संचाल को और थाना प्रभारियों को चेतावनी दी है और कहा है कि देर रात किसी भी छेतर में पफ संचालित हुए तो दूसरे थाने छेतर का टी आई रेट करेगा और वहां के अभिकारी के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी भवर्कुआ थाना छेतर में पफ चालू होने के बाद एस्पी ने समस्त थाना प्रभारियों और पफ संचाल को को ये चेतावनी दी साथ ही कनाधिया थाना की कारवाई का उध्धारन भी दिया इतना अनूठा बुंदेल खन अंचल है उतनी ही अनूठी यहां की परमपराय है इन परमपराओं में इंसान का ही नहीं जानवरों तक का खयाल रखा जाता है आपने कई बार सुना होगा कि खेत में गाएं फसल खालें तो विवाद हो जाते हैं मगर आपने ये नहीं सुना होगा कि खुद ही लहराती हुई फसलों को खाने के लिए गाउं के लोग गाएं खेत में छोड़ दें जी हाँ ये सच है और ऐसा होता है सुर्खी विधान सभा के रजोली गाउं में 400 साल से चलिया रही इस परंपरा को आज भी निभाया जा रहा है सारे देश में गौरक्षा, गौसंदरक्षन, समवर्धन को लेकर तमाम वादे दावे किये जाते हैं लेकिन बुंदेल खंड अंचल में गौवंश सैक्रो सालों से शद्धा का पात्र बन रहा है गाए को मा का दर्जा दिया जाता है, गौस सेवा की परंपरा है गौभोज, फसलों में जानवरों को घुसने को लेकर ग्रामी छेतरों में बादिवाद की किस्ते अकसर सुनने में आते हैं लेकिन सागर जिले के गाउं में एक दिन के लिए सारे जानवरों को इखटा कर हरे भरे खेतों में छोड़ दिया जाता है और इसी परंपरा का नाम है गौभोज यह परंपरा लगभर 400 से अधिक वर्षों से जारी है इस परंपरा के बारे में ग्रामीडों की मानिता है कि इससे उनकी फसलों को लाब होता है आप तस्वीरों में देख सकते हैं हरे भरे खेतों में भागते दौरते और चरते हुए जानवरों के जुंदों को यह नजारा है सागर जिले के राहतगर तहसील के रजोली गाउं का यह जानवर गौब भोज में हिस्सा ले रहे हैं इस परंपरा के आयोजक भगवान सिंग लोधी बताते हैं कि बरसों पहले इस छेतर में प्राकर्तिक आपदा आई थी तब बुज़र्गों ने गाउं को नियंतरन कर उनको भोज कराया था तब से यह परंपरा नियंतर जारी है यह 400 वर्ष पुरानी परंपरा है जिसका आईजन पोशी अमावस्या के दिन किया जाता है और ग्रामिनों का मानना है कि इस से उनकी फसलों को फाइदा होता है तो नरंतर उस समय से चलती आ रही है और आज रही तरही नरंतर यह है कि आप शद्धा के नुसारा हम लोग गाउमाता का वो देखते हैं इस सद्धा है उसी अमावस्या तो लगभग यह 24-25 तारिकों पढ़ती है दिसंबर में यह 23-22-23 तरह से आती है और नरंतर चल रही ह और हमारे गाउमें पहला है मत्पी ससन कोई मंतिर इस से में मौजूद है और इस कारीकर में पढ़ा रही है यहां प्रतिवर्ष पॉसियमावस्या के दिन शद्धा के साथ गौमाता भोज का आयजन किया जाता है जिसमें गाएं पूजन के साथ गायों को खड़ी फसलों में चरने वा विच्रन करने के लिए खुला छोड़ दिया जाता है पूरे गाओं की गाएं इस दिन कहीं पर भी खेतों में जाकर स्वचंद रूप से विच्रन करती हैं चरती हैं इस दिन कोई रोक टोक नहीं होती हैं सभी ग्रामें जंग गौमाता भोज को पूरी शद्धा के साथ मनाते हैं ऐसी मानता है कि गौमाता के आशीश से फसलों की अच्छी पैदावार होती हैं इस अफसर पर आयोजित कारिकरम में मंत्री राजपूर्ट ने भी हिस्सा लिया उन्होंने ग्राओं राजाणी वासियों की गौभोज योजना के लिए सरहना की उन्होंने कहा कि गौँ के प भी छेत्र की गाये हैं इन गाओं के लिए फिरी छोड़ दिया आता है कि वो खड़ी हुई फसल में घुसकर जितना उनको खाना है जितना चरना है आज के दिन वो फिरी रहती है मैं समझता हूँ ये परंपरा इस गाओं में रजोली गाओं में जो की सुर्गी बिदान सहाओं में आता है कि चार सो साल से इस पर्व को मनाया जाता है मैं समझता हूँ इस परकार का पर्व साइध ही कहीं मंद्बेदेश से मनाया जाता हो आज के जमाने में एक भी जानवरा का घुश जाता है तो लोग उसको मार मार के बाहर बखाने का प्रयास करते हैं लेकिन इस गाओं के लोगों की ये परंपरा बहुत ही सराहिनी है राज़्टीती से कूट मीती ता दखन न्यूद आप क्या हते हैं आप देख रहे हैं दखन न्यूद